दोस्तों नमस्कार मगद इनवर्सिटी यूजी पार्ट थर्ड सेशन 2018 से 21 के विद्यार थी है बीए एंड बीएसी तो आप अपना रिजर्ट को लेकर के चिंतित हैं तो आपका रिजर्ट का जो डेट है इनॉंस्मिंट कर दिया गिया रिजर्ट का प्रकास्त किया जागा इसको लेकर के लास्ट तक बने रहेंगे तब आपको संपूर्ण जनकारी एपलेबल होगा ठीक है साथी साथ जो सेशन 2019 से 22 के पार्ट टू के भी दिया थी हैं उनका भी रिजर्ट के बारे में इस वीडियो में डिस्कस कर लूँगा इनवर्सीटी से अभी कुछ दिर पहले जनकारी मतलव एबलेबल हो पाया है और उस जनकारी की एकोडिंग जो है रिजर्ट आज रात यहीं की साथे देस बज़े तक रिजर्ट को पब्लिस कर रिया जगा दोस्तों मैं आपको यह भी बताने का प्रयाज करूँगा कि आप अपना रिजर्ट को कैसे चेक करना जो कि लिंक में डिस्क्रिप्शन में मेंसन किया हूं उसी लिंक के माध्याम से रिजर्ट को चेक कर सकते हैं हलांकि यह भी हो सकता है कि रात दस बज़े भी लिंक को मतलव आपके लिए पब्लिस नहीं किया जाएगा उसका बज़े यह हो सकता है कि जो डाटा है वो उसे अपलोड होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा संपूर रूप से अपलोड हो जाएगा तो साड़े 10 वज़े तक होनी की उम्मीद है लेकिन एदि किसी करमस नहीं हो अप उस वी video को जाकर देख लेगे और उस वी त्विडियो के मादयम से अपना जो है आर्ट साइंस साइंस के जो भी विडियाद थी वो अपना एकजान्न को दियेगा। लेकिन जैसे ही कुछ आता है वैसे मैं आपको अब्रेट कर दूँगा दोस्त ये भी आपको मैं बताने का प्रयास करूँगा जो पार्ट टू के विद्याद थी है ठीक है अपना एक्जाम तो दी है लेकिन उनका रिजल्ट जो है अभी फिलाल हो सकता है कि दे दे जनकारी नहीं दिया गिया लेकिन जो भी मुझे जनकारी आया है बस इतना ही आया है कि आज रात साड़े-दस बज़े तक रिजल्ट को पब्लिस कर दिया जागा लेकिन ज्यादा उमीद है पार ठटके विद्याथी के लिए साइंस या फिर आर्च दोनों में से किसी एक का रिजड़ दे या फिर दोनों का रिजड़ दे देखने वाली बात हो जाएगा साड़े-दस वज़े तक इंतजार करने की अब सकता है दोस्त हमारे द्वारे दी कई जनकारी आपको कैसा लागा कमेंट बोक्स में मैसे जरूर किजेगा चैनल पर पहली बार है तो आपको च